नमस्कार, मैं हूं आपके साथ kavita राणा। जैसे जैसे चुनावी मौसम नज़दीक आ रहा है, वैसे वैसे देश की राजनीति दिन पर दिन गर्माती जा रही है। तमाम विपक्ष दलों के जुबां पर सिर्फ एक ही नारा है, मोदी हटाओ। ऐसे में भला देश की राजधानी दिल्ली में झाड़ू चलाने वाले और आम आदमी पार्टी के नेता अरविंद केजरीवाल कहाँ पीछे रहते। पिछली बार आपने बारहवीं पास को पीएम बना दिया था, लेकिन इस बार ये गलती मत करना। ये बयान देखकर अरविंद केजरीवाल एक बार फिर सुर्खियों में आ गए हैं। क्या कहती है अरविंद केजरीवाल की राजनीतिक कुंडली, इस पर बातचीत करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं दुनिया के सुप्रसिद्ध सुदर्शन चक्र ज्योतिष आचार्य श्री Sant Betra Ashoka जी। सर, एक बार आपको दोबारा स्वागत है NMF न्यूज़ पर। सर, क्या लगता है आपको चुनावी माहौल में किस तरह, मतलब केजरीवाल जी की राजनीतिक कुंडली क्या कहती है?
देखिए, माननीय केजरीवाल जी की जो कुंडली है इसमें दो ग्रह नीच के हैं, एक शनि और दूसरा मंगल। शनि इनका द्वादश भाव पे है, जिसकी तृतीय दृष्टि जो है मुख स्थान पे, सप्तम दृष्टि छठे भाव पे। छठा भाव जो होता है शत्रु भाव होता है, और दशम दृष्टि इनकी भाग्य पे है। तो जो तृतीय दृष्टि जो मुख स्थान पे है वो हानिकारक है, क्योंकि शनि नीच का है। सप्तम दृष्टि इनकी छठे भाव पे है, ये जितनी बड़ी दुश्मनी लेंगे बड़े से बड़े से दुश्मनी लेंगे, क्योंकि वहाँ पे इनकी जो उच्च राशि है शनि की, तो वहाँ पे शनि नुकसान नहीं देता, अपने घर को कोई नुकसान नहीं देता। इसी तरीके से ये शनि इनका भाग्य भाव का भी मालिक है, तो भाग्य भाव का मालिक होने के कारण शनि भाग्य को भी इनके जो है नुकसान नहीं देता, लेकिन नुकसान देता है इनके मुख स्थान को। ये कुछ ना कुछ ऐसा बोल जाते हैं, क्योंकि अभी इनकी जो है संकटा योगनी चल रही है और उसका लास्ट फेज चल रहा है। दूसरा, इनकी राशि पर, इनकी राशि जो है चंद्र जो है, चंद्रमा इनका जो है वृख राशि का है, तो इनकी वृख राशि है और वृख राशि पे 24/1/2020 तक शनि की ढैया है। शनि की ढैया, शनि का द्वादश भाव में होना और नीच का होना, तीसरा शनि का मुख स्थान पे देखना। शत्रुता तो ये दुनिया के बड़े से बड़े व्यक्ति से लेंगे, ये किसी को भी टारगेट कर सकते हैं। तो लेकिन शनि क्योंकि संकटा भी चल रही है, संकटा का मालिक भी शनि है, उधर शनि की इनकी महा, शनि की इनकी ढैया चल रही है, तीसरा शनि जो द्वादश भाव में नीच का है। तो इन तीन योग के कारण ये जो भी बोलेंगे, मैंने बहुत पहले इनके लिए भविष्यवाणी की थी कि ये ज़्यादा ना बोले 2016 में, तो उन्होंने बोलना बंद कर दिया था। ये जो सबको टारगेट कर रहे थे, उस भविष्यवाणी के बाद Arvind Kejriwal जी ने अपनी वाणी को थोड़ा विराम दिया था, जिसका इनको फायदा भी हुआ। पराक्रम स्थान में इनके जो है नीच का मंगल है और पराक्रमेश इनका लगन पे है। अभी इनकी बृहस्पति की महादशा चल रही है। बृहस्पति में राहु का अंतर, राहु जो है बृहस्पति से अष्टम भाव है और उसमें प्रत्यंतर जो है नीच के शनि का है, जो 27/11/2018 से स्टार्ट हुआ है और ये 14/4/2019 तक रहेगा। तो इलेक्शन शुरू होने तक ये जिस भी गठबंधन को साथ देंगे, जहां पे भी जाएंगे, कुछ ना कुछ ऐसा बोल देंगे जिसकी माइलेज रूलिंग पार्टी को मिलेगी। तो टोटलिटी में इनको 2020 तक बोलने से पहले मंथन करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इनके ग्रह बहुत बढ़िया हैं। उच्च का चंद्रमा केंद्र में, चार ग्रह इनके जो हैं चतुर्थ भाव में है। चतुर्थ भाव में चार ग्रह हैं और उच्च के चंद्रमा से फोर्थ हाउस में बृहस्पति, सूर्य, बुध और शुक्र का होना, ये इनको हर तरीके की सुख सुविधाओं का कारक है। चंद्रमा से फोर्थ हाउस में बृहस्पति गजकेसरी योग बनाता है और बुध आदित्य योग जो है इनको पॉपुलैरिटी दे रहा है। आदित्य जो सूर्य है वो अपनी ही राशि का होकर बुद्धि स्थान का मालिक है और मुख स्थान का मालिक है। तो ऐसा नहीं है ये हमेशा गलत बोलते हैं, लेकिन जब भी ये गलत बोलेंगे तो इनको बहुत बड़ा नुकसान होगा और वो नुकसान होगा शनि के कारण। शनि की ढैया चल रही है, संकटा योगनी चल रही है और बृहस्पति में राहु में जो शनि का अंतर है, देखिए बृहस्पति से राहु जो है अष्टम और राहु से द्वितीय में शनि होने के कारण इनके मुख से जो भी निकलेगा, अब ये जिससे भी जो है जिसको भी टारगेट करेंगे वहां इनको नुकसान होगा।
तो सर, जैसे कि आपने ये बताया है कि इस तरह की ग्रह दशा ऐसी है कि ये हमेशा ताकतवर इंसान को ही टारगेट करते हैं, जो कि दिखता भी है। हर वक्त जो Kejriwal हैं वो पीएम मोदी पर सीधा डायरेक्ट टारगेट करते हैं। उनका एक बड़ा बयान था कि हमारे तो सिर्फ जुबा गंदी है लेकिन आपके तो कर्म ही फूटे हैं। अभी हाल फिलहाल में उन्होंने एक और बयान दे दिया है, लोगों से अपील की है कि पिछली बार आपने बारहवीं बास को तो पीएम बना दिया था लेकिन इस बार ये गलती मत कीजिएगा। तो जिस तरह से ये एक के बाद एक के बाद एक के बाद सीधा देश के प्रधानमंत्री पर उलटपटांग बयानबाजी कर रहे हैं, तो आपको क्या लगता है कि इसका जो फ़ायदा है क्या इन्हें होगा?
देखिए, इसका फ़ायदा इनको इसलिए नहीं होने जा रहा है क्योंकि जो इस टाइम जो शनि और केतु का योग जो चल रहा है वो इनके अष्टम भाव में है और वो इनके लगन से खटाष्टक बना रहा है। आयु को तो बड़ा करता है, लेकिन इनके दशम भाव पे शनि की दृष्टि वहाँ इनको नुकसान देगी। अष्टम भाव में जो केतु और शनि का होना जो है, इनको संतान की तरफ से भी कुछ परेशानी आ सकती है, परेशानी देगा वो। इनका अपना स्वास्थ्य खराब हो सकता है उसमें।
तो यानी कि ये आपका कहना है कि Kejriwal जो बोलते हैं, जो भी उन्हें सोच समझ के बोलना चाहिए। लेकिन अगर सर अगर बात करें हम 2019 चुनाव को लेकर, तो पिछले 2014 में Kejriwal की आप पार्टी अपना खाता बिल्कुल नहीं खोल पाई थी।
चार सीट थी, चार सीट थी।
जी बिल्कुल, कई जगह तो ऐसी थी कि उनकी ज़मानत ही जब्त हो गई।
हम्म।
लेकिन इस बार जिस तरह से वो गठबंधन के साथ दिख रहे हैं, कोलकाता रैली में Mamata Benerjee के साथ दिखे और अभी हाल फिलहाल में शरद पवार जी के साथ, मतलब जिस तरह से गठबंधन, मोदी विरोधी गठबंधन के साथ घूम रहे हैं, तो उससे आपको लगता है कि गठबंधन के सहारे कहीं ना कहीं ये 2019 में अपनी नैया पार लगाना चाहते हैं? इसका माइलेज उन्हें मिलेगा क्या गठबंधन का?
देखिए, जो ऑब्जेक्टिव लेके ये पॉलिटिक्स में आए थे, पहली बात तो इन्होंने बोला था मैं राजनीति में नहीं आऊँगा, बच्चों की कसम खाई थी। फिर उसके बाद इन्होंने ये बोला था मैं किसी भी पार्टी से, मेन उनके जो ओपोनेंट थे वो BJP थी उस टाइम पे और Congress थी, कि इन दोनों पार्टी से कभी भी हाथ नहीं मिलाऊंगा। वो भी वो दिल्ली चुनाव में कर चुके हैं, जब इनको बहुमत से इनका आंकड़ा कम था तो इन्होंने Congress का समर्थन लिया था। भले उसके बाद जो है 67 सीट ली इन्होंने, लेकिन Congress का समर्थन लिया। बच्चों की कसम खाई थी कि मैं राजनीति में नहीं आऊँगा, वो भी आए, मैं सुख सुविधाएं नहीं लूँगा। और आज मेरे ख्याल से Arvind Kejriwal ही एक ऐसे व्यक्ति हैं जिनके कैबिनेट में उनके जो सांसद हैं, उनकी जो तनख्वाहें इन्होंने जिस तरीके से अनाप शनाप बढ़ाई हैं, तो वो अपने आप में एक मिसाल है। और इनकी कोठी में जितने एसी लगे हुए हैं, ये सारी चीज़ें जो है जनता के सामने हैं कि इस बंदे की कथनी और करनी में क्या फ़र्क है, इस बंदे की कथनी और करनी में क्या फ़र्क है, ये कमिट क्या करता है, करता क्या है, इनका कुछ पता नहीं है कब ये गुलाटी मार दें, कब ये पलटी मार दें।
तो आपने जो प्रश्न किया है कि ये 2019 के इलेक्शन को मद्देनज़र, अगर लोकसभा को मद्देनज़र रख के अगर ये कर रहे हैं तो डिक्लेयर कर चुके हैं कि हम इलेक्शन नहीं लड़ेंगे, क्योंकि 424 सीटें, सीटों पे 2014 में ये लड़े थे और इनको सिर्फ चार सीटें मिली थी, वो भी इनकी इज्जत जो है पंजाब ने बचा दी थी, पंजाब ने इनकी इज्जत बचाई, अदरवाइज एक परसेंट भी इनको अचीवमेंट नहीं मिली। 424 लड़ने के बाद अगर चार सीट आती हैं तो कंप्लीट एक परसेंट भी नहीं बनता। तो इतनी बड़ी मुंह की खानी पड़ी थी। नोटबंदी के बाद अब किसी भी पार्टी पे वो हिम्मत नहीं है कि वो ऑल ओवर द इंडिया आप जैसी पार्टी इलेक्शन लड़ सके, वो अपनी पॉकेट्स में ही लड़ेंगे। अगर नोटबंदी नहीं हुई होती तो शायद ये फिर दोबारा लड़ते।
लेकिन अब अगर बात सर अगर हम दिल्ली की सियासत को लेकर करें तो एक जो जंग छिड़ी हुई है, लोग उसे नाम दे रहे हैं कि Kejriwal बनाम एलजी, जिस तरह से, क्योंकि अभी हाल ही में सुप्रीम कोर्ट से कह सकते हैं कि Kejriwal को बड़ा झटका लगा है। सुप्रीम कोर्ट ने साफ कह दिया है कि जो एंटी करप्शन ब्यूरो है वो केंद्र के अधीन ही रहेगा, जिसको लेकर Kejriwal कह रहे हैं कि कोर्ट का जो ये फैसला है वो ना सिर्फ दिल्ली की जनता के खिलाफ है बल्कि लोकतंत्र के खिलाफ है। तो आपको क्या लगता है जो ये सियासी घमासान मचा हुआ है, जो जंग छिड़ी हुई है, इसका क्या भविष्य रहेगा, किसको फ़ायदा होगा और जो दिल्ली की जनता है उसका क्या होगा सर?
देखिए, जिस तरीके से Kejriwal जी लोगों के अगेंस्ट, नेताओं के अगेंस्ट, इंडस्ट्रियलिस्ट के अगेंस्ट अटैचियाँ भर के सबूत लेके आते थे और बताते थे ये मेरे पास ये सबूत है, मैं शीला दीक्षित का ये कर दूंगा, फलाने का ये कर दूंगा, फलाने को मैं जेल करवा दूंगा, जिस तरीके से वो करते थे, तो देखिएगा उनकी समझ से बाहर, मतलब ये हर एक टॉप क्लास को टारगेट करते थे, लेकिन उसके ऊपर <laughs> उनके ऊपर एक बंदा छोड़ दिया गया एलजी, जिन्होंने इनकी नींद हराम कर दी। ये कुछ भी नहीं कर पा रहे। एलजी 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 से बाहर नहीं निकल पा रहे हैं, और उसका कारण है शनि। इनका शनि मेष राशि पे, मेष राशि में शनि होने के कारण और द्वादश भाव में होने के कारण, उधर मंगल भी नीच का होने के कारण, तो एलजी या ए इनिशियल या एलजी, ये दोनों शब्द इनके लिए जो हैं, इनके पीछे अगर ये पड़ेंगे तो ये अपना सत्यानाश करेंगे। और डेफिनेटली अगर आप देखें तो इन्होंने अपने राजनीतिक जीवन की सबसे बड़ी गलती जो है एलजी को टारगेट करके की। एलजी के अपने संवैधानिक अधिकार हैं, आप किसी के संवैधानिक अधिकार को एजिटेशन करके या उसके घर में धरना देके नहीं छीन सकते। सुप्रीम कोर्ट इज़ there. और उसका जो रिजल्ट अभी सामने आया आज, जिसे, जिसमें उनको मुँह की खानी पड़ी।
तो ऐसे में सर आपको क्या लगता है, जिस तरह Kejriwal कहते हैं कि हम तो काम करना चाहते हैं लेकिन केंद्र की सत्ता पर आसीन मोदी सरकार हमें काम करने नहीं दे रही है, तो ऐसे में जब दिल्ली के चुनाव होंगे, पिछली बार तो 67 सीट्स जीती थी Kejriwal ने, अब जो चुनाव होंगे दिल्ली के विधानसभा चुनाव, तो उसमें आपको क्या लगता है, क्या एक बार उनकी झाड़ू जादू चला पाएगी?
देखिए, जो आपने प्रश्न किया है कि वो काम करना चाहते हैं और सरकार उनको करने नहीं देती,
उनका ये कहना है।
मतलब ये कहाँ तर्कसंगत है? आप 70 में से 67 सीट्स लेने के बाद अगर काम नहीं कर पा रहे हैं तो आप कब काम कर पाएंगे? ये तो वो बात हुई, नचन नहीं आवत कहे तंगना टेढ़ा, कंट्रोल करना नहीं आता। पहली बार राजनीति में आया और आते ही इतनी सफलता मिल गई। अब वो बौखलाए हुए थे कि किस तरीके से कंट्रोल किया जाए, समझ नहीं आ रहा था क्या करना है क्या नहीं करना, क्योंकि हर एक को अगर आप एक ही डंडे से चलाओगे तो आपको सहयोग नहीं मिलेगा। यही एक कारण था कि खुद आईआरएस होते हुए आईआरएस लॉबी ने, आईएएस लॉबी ने इनका बहिष्कार किया, इनको साथ देना बंद कर दिया और इनको जाके एलजी के यहाँ धरना देना पड़ा कि आप जो है इनको बोलो कि ये इनके साथ काम करें, और इन्होंने बदतमीजी भी करवाई जिसका इनको खामियाजा भुगतना पड़ा। लेकिन ये हमेशा अपनी गलतियों का ठीकरा किसी दूसरे पे फोड़ के भागने की कोशिश करते हैं। लेकिन पब्लिक है, अब पिछले पाँच साल में जो इनको देखा है उसी हिसाब से डिसीजन लेगी। ऐसा नहीं है इन्होंने काम नहीं किए, काम किए हैं, बजाय दूसरे के नुक्स निकालने के अगर ये अपने काम को बताएं कि मैंने क्या-क्या काम किया तो इनको लोग जो है पसंद करेंगे। आप किसी की तरफ फिंगर करते हैं तो चार फिंगर अपनी तरफ होती हैं और वो जो चार फिंगर आपकी अपनी तरफ होंगी वो आपको ज़्यादा नुकसान देंगे।
तो आपको लगता है कि सर दिल्ली के बहुमत का आंकड़ा पार कर पाएंगे जब चुनाव होंगे दिल्ली के?
आपका लोकसभा में तो कहीं दूर दूर तक नज़र नहीं आता। लोकसभा में जो सीट्स BJP ने ली थी, सातों की सातों सीटें, वो सातों की सातें सीटें जो हैं BJP रिटेन करेगी।
चलिए सर, हमसे बातचीत करने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये थे हमारे साथ Sant Betra Ashoka जी, जिनकी बड़ी भविष्यवाणी है कि इस बार भी लोकसभा में दिल्ली की जो सातों की सात सीटें थी वो मोदी सरकार के खाते में ही जाएगी। और Kejriwal के लिए खासकर संत बेत्रा जी ने एक हिदायत दी है कि Kejriwal को बोलने से पहले सौ बार सोचना चाहिए, अपनी ज़ुबान पे काबू रखना चाहिए, वरना उनकी जो यही जो तीखी ज़ुबान है वो उन पे भारी पड़ सकती है और जिसके चलते उनको बड़ा नुकसान हो सकता है। तब तक के लिए मुझे यानी कि kavita राणा को दीजिए इजाज़त और देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए सिर्फ और सिर्फ हमारे साथ।